अबसकार दोस्टों नियो स्टडिट 24 में आप सभी का स्वागत इसे पहले हम देख चुके थे विज्ञान और किश्टर हमने विज्ञान को चार भागों में बांटा था और। उसके बाद फिर्म भवतकी विज्ञान को भी दो भागों में बांटे थे और उसके बाद आज वीडियो लेके आ रहे हैं भाउतिक आनि विज्ञान की वसाखा जिसके अंतरगर हम दरव एबं उर्जा का प्रस्पर किरिया का अध्यां करते हैं एबं प्रक्रिति में घंटिन होने वाली घंटनाओं की व्याख्या कर मापने का जों पर्यास करते हैं उसे हम करते हैं भाउत दूसरा ओप्रिक्स यानि प्रकास की या प्रकास तीसरा इलेक्रिसीति यानि विदोत्त चौथा मैगनेटिज्म यानि चुम्बत पांच मां साउन धोनी छट्था इट यानि उसमा साथ मां मॉडर्ण फिजिक्स और आठमा इलेक्रिसीति और इसी के अंतरगर थमाल मेंक् कि विदेख रहे हैं और यहां तरीखिक पारे में फिर मुंशन देखेंगे फिर ग्रe surgeries के वान फिर के चलाएं तक आज नहीं होगा इंड़ा इसके तो मेजर्मेंट की मेजर्मेंट इसके मांपन दोस्ट और मापन जो है हमारे दैनिक जीवन का एक अभीन अंग है इसके बिना विज्ञान एवन पड़ादयुकी की उन्नती संभब नहीं है उधारन से में पता चलता है कि किस तरह मापन हमारे दैनिक जीवन में महत पूर्ण है आई आपकों बताते हैं अगर उसके ताप में एक डिगरी का भी व्रधी हो जाए तो अस्वस्ट महसूस करता है और इसके लिए वह चिकित्सक के पास आता है यानि उसको चिकित्सक के आवस्त्ता होती है अगर चिकित्सक उसे मापी नहीं और डवाई दे तो उसका श्वस्त और मिलर सकता है तो इसलिए चिकित्सक क्या करते है उसको मेजरमेंट करते हैं और मेजरमेंट के अनुसार उसको सही खुराग देते हैं कि कब और कितना खुराग उसको चाहिए अगर यहां पर हम मेजरमेंट नहीं करेंगे, तो यहां पर आदमी की जान भी जा सकती है, तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि मापन हमारे लिए किस प्रकार महतपूर्ण है, अगर हम, दूसरी एक्जामपल, अगर हम स्वर्थ आभुसन की दुकान पर जाते हैं, और उसके मा मांपन हमारे दैनिक जियर में किस तरह महत्पूर कार्ज कर रहा है। तीसरा एंजामपल आप ले सकते हैं। जैसे अगर आजकर अकसर सुनते होंगे तीवी में जाए नियूज में कि पर्दूसन बहुत बढ़ रहा है। वायू पर्दूसन हो चाहे जलब पर्दूसन। अगर जलब पर्दूसन और वायू पर्दूसन बढ़ रहा है। यह हमें कैसी पता चलता है कि हमें बढ़ रहा है। मापन के दुवारा ही इसका अस्तर किस तरकम हो रहा है और कब जाइदा हो रहा है अगर जाइदा हो जाएगा तो मादो के शरीड के लिए उती खतर्नाक सावित होगा इसलिए इस उधारन के दुवारा भी हम अस्पष्ट रूप से उसमिस्कश पर पहूंचते हैं कि मापन हम कि यह कितना है जैसे भारत का पॉपुलेशन इतना करोर है जो भी होगा इतना पॉपुलेशन होगा तो क्या हुआ एक तरह से बता रहा है कि इतना है कि कि उसका उंड्र कितना है इतना है कि उसका इतना है जैसे को वस्तु है इसको वेट करते हैं पता चलता है है कि जाए इतना चलता है यहां पिए चलता यह चलता है दो ह्माप और अनौट दुछ सके है लुष सके है कि दो पर रोते हैंمة दूसरा ड्रेव फंडामेंटल क्वान्टिटी वेसी रासी इसे वेक्ट करने के लिए किसी भी आप सकता नहीं होती है उसी हम कहते है क्या फंडामेंटल क्वान्टिटी जैसे लंबाई द्रवमान और समय यह सब क्या हुए फिजिकल क्वान्टिटी यानि फंडामेंटल क्वान्टिटी आपने आप में षोतां वहते हैं ड्राइब क्वान्टिटी जिसे मापने के लिया किसी सहता लेते हैं सोब्राइब इसे आगे चलते हैं युनिदेशनी मात रग कोई विस्तु है उसे हम वेक्त रिशomp cal year जो मानक का प्रयोग करते हैं उसे हम क्या कहते हैं मात्रा करते हैं जैसे हम लंबाई को मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं मिटर का प्रयोग करते हैं और द्रमान को मापने के लिए किस मानक का प्रयोग करते हैं किलोगराम का प्रयोग करते हैं और समय को मापने के लिए मूर मात्रक और फंडामेंटल उनिट का है वह इसे मात्रक इसे वेफ्ट करने के लिए किसी का सहयों क्यांबसकता नहीं होती है उसी हम क्या करते हैं मूर मात्रक करते हैं जो अपने आग में श्वतंत रहा है अब सोतना कोन कोन है लंबाई का मात्रक मीटर दरबान का मात्रक किलो गराम अब इसके वार चलते हैं अब इसके वार चलते हैं अब यहां से अक्सल कहीं एक्जाम में और इंडरेक्टली कोष्टन देखेगाते हैं तो यह बहुत ही महत्पूर्ण है अब इसे कहते हैं इसे मात्रक जिसे प्रकट करने के लिए मूल मात्रक यानि मीटर किलो गराम और सकेंड इसकी आरशक्ता होती है उसे हम क्या करते हैं वेट्पन मात्रक करते हैं अब इसके एक्जाम्पल देखते हैं यह बहुत ही महत्पूर्ण है अब देखिए बल्ब आप लोग तुने व्रमान इंटू तो अरण यह संदेख देख सकते कि किस प्रकार मुल मात्रक हमें सभयोग कर दा है कि मस का थालने सरह हैं यह से कि धिवार्व को जो होता है नीटर और मासका जो होता है किलोग्राम और एक्षिलेशन जैस्च का हुँता है meter per second square तो कि यह हूँ गया kilo gram कि संकेत में है कि संकेत में हैं संकेत में दिदे कि लोग्राम मीटर से केंड स्कॉइड अब दूसरा एक्जामपर देखते हैं अरिया हम लोग जानते हैं या या आईटन हम पाले से जानते हैं जो प्राइब आपा एंटो चौडाई इंटो उचाही होता है तो लेंग के मिटामिट होता है मीटर और रांपी दो था मिटर हुआ था मिटर हम इसको कह सकते हैं लो न बावर मीटर क्यों कि अब चॉटा देंटिसी ब्रेंशिती धिश्म देंटिसी ड्राइब होता है मास एक इस से आगे देखते हैं एकसिलेराशन गाल फर्मूला होता है वेलोसिटी चेंज अपॉन टैइन वेलोसिटी चेंज का यूनीट होता है मीटर पर सेकेंड और टैम का यूनित सेकेंड होता है विसको तो इसको कड़ें मीटर 1 क्षार एंट जी अक्वियद एल्ज थर् Loy of a ची-लिल १र कई बीर सक्टहरे श्टांड यहाओ up एक। है reeφ HEY ole यह एक C ले vivo değil ने टो कि को अगुझा सकते हैं और अगला है मोमेंटम का फर्मूला होता है इसे हम लिख सकते हैं किलो ग्राम मीटर पर सेकेंड अब अगला है वर्क का फर्मूला होता है फोर्ष इंटू डिस्तेंस और फोर्स का यूनिट होता है नूटन जोकी नूटन इसे पहले देखे थे फर्स्ट नम्मर में और डिस्टेंस का यूनिट होता है मीटर तो इसे हम लिख सकते हैं नूटन मीटर अब यह पावर बहुत इंपोर्टेंट कोश्चन है इसे दो बार पूछाएं पावर का फर्मूला है वर्क अपॉन टैंग और वर्क का यूनिट होता है जूल और सकेंड का यूनिट होता है सकेंड तो इसे हम लिख सकते हैं इसे हम वाट या हम उसे वाट भी कर सकते हैं और अगला है प्रेसर प्रेसर का फर्मूला आता है फोर्स अपॉन एरिया और फोर्स का यूनिट है नूटन और एरिया होता है, मेकर सकेंड मेकर सकते हैं नला फोर्स तरन प्रमूला होता है और फोर्स का यूटन और प्रमूट रहिक 녹ल या नहीं किये तो डैम यद्याल उसका किए, तो रहीकल का टायं वह को यूपनित है हूसाल अृजन उससर बिदा है नूटन और ताइम इंटरवल गी सब्सक्राइब सब्सक्राइब होता है सब्सक्राइब तो कहीं ने करी ड्रेवर यूनिक विद्मन मातरत जो है बहुत ही इंपोर्टेंट है क्योंकि यहाँ सम्देख रहे हैं इस इस पहले फर्ष्ट नमबर का जो फोर्ट है वह भी प्याश्ब्सक्राइब और इसके बाद यह दो बार आ चुका है पावर और प्रीयृ जो है वह एक वाल जो आ चुका है तो कम से कम इस पर जैड़ा ध्यान दे नेक्स नेक्स स्टम उप यूनित यानि मात्रकों की पद्धती तो मात्रकों की पद्धती की बात करें तो चार प्रकार मात्रकी पद्धती हैं MKS पद्धती, CGS पद्धती, FPS पद्धती और SI system जब हम निम्स का यूलीट, मीतर लेते हैं। और अंध म्स का कि pilgrim कुलगाम लेते हैं। और sit क स्वेनल्ट संधे लेते हैं। तब उसे हम कते हैं हम मेठ यूलीट संधे समें parler हैं। और सिस जू सेज्फी हैं। जब लेंट का यूनिट फूट और मास का यूनिट पाउंड और टाइम का यूनिट सकेंड हो तो उसे हम कहते हैं FPS सिस्टम अब इसके वाद है SI सिस्टम यह भी बहुत ही इंपोर्टेंट है अब SI सिस्टम में है अब SI क्या है कि SI एक संचित नाम है और परजेंट में जो है SI यूनिट का ही पर योग लगभग संसार के हर जगा किया जा रहा है और SI का है हेड़ क्वार्टर जो है यानि मुख्याल है वह प्रांस के पेरिज में है और SI सिस्टम को साथ मूल मात्रक और दो सप्लीमेंटरी यूनिट यानि संपूरक मात्रक में बाटा गया है अब देखते हैं फंडामेंटल यूनिट और SI का मूल मात्रक साथ सेवन जो है तो फ़र्ष्ट है लेंड लेंड का ऐसा मात्रक मीटर लिया गया है उसका सिंबॉल एम होता है और इसे 1983 में लागू किया गया था सब्सक्राइब देखते हैं सारे नहीं मास और मास का यूनिट किलोग्राम है एस है पद्रक के अनुसार और इसका सिंबॉल केजी होता है और इसे उसा इस सिंबॉल में गया था जो इसका सिंबॉल में इस पुकारते हैं और इसे से ननृटि एट लाउब किया गया था है स्पाँच इद ले नित तेंप्रेचर से इसाइवाट क्याद होता है और इसका सिंवलB होता है और इसे नाइटी सिक्स्टी सेवन में लाग्ग लिम्मनियस इंटन्सीटी इसका इसा मातर कैंडेला होता है मतलब परकास की विब्दारब और इसी लाग्गग किया गया नैंटी सेवन दिन बातर देखते हैं मतलब पतार्थों की मात्रा इसका मोल होता है और इसे मोल से सुचित किया जाता है और इसे 1971 में लागू किया गया अब देखते हैं सब्लीमेंटरी यूनिट तो सब्लीमेंटरी यूनिट के अंतरगर्थ दो यूनिट है इसे जिसका एसे मात्रा रेडियन होता है और सोलीड एंगर जिसका एसे मात्रा एस्टे रेडियन होता है तो I hope आपने समझ लिया है आज के लिए बस इतना ही अब आगे की कलास नेक्स डे बहुगी तो अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब कर लें लाइक और कॉमेंट जरूर करें